भारत में मेहमान को भगवान का रूप माना जाता है घर पर मेहमान आने पर नए नए पकवान बनाए जाते हैं और बहुत ही सम्मान से उनका स्वागत किया जाता है कई जनजातियों में मेहमान का स्वागत बहुत अलग तरीके से किया जाता है आज हम आपको एक ऐसे गाउं के बारे में बताने जा रहे हैं जहां महमानों का स्वागत उन पर थूप कर किया जाता है आप भी सोच रहे होंगे ऐसा क्यों आए जाने इसके पीछे की वज़े मसाई जंजाती में इस अनुखी प्रथा को निभाया जाता है इस जंजाती के लोग केनिया और तंजानिया में रहते हैं इस जंजाती के लोग एक दूसरे के हाथ पर थूप कर स्वागत करते हैं ये लोग एक दूसरे से हाथ मिलाने से पहले दोनों एक दूसरे के हाथ पर थूपते हैं सुनने में यह प्रथा काफी अजीब लगती है लेकिन इस समुदाई में इसे सम्मान का प्रतीक माना जाता है यही नहीं, यहां पर नवजात बच्चे पर भी थूखने की परंपरा है जिसे लोग निभाते भी है स्थानिय लोगों का कहना है कि बच्चे पर थूखने से सभी पाप दूर हो जाते है मसाई जनजाती के लोग लाल कपड़े पहनते हैं इस जनजाती के लोग कई अजीबो गरीब परंपराओं को निभाते हैं यहां पर किसी की मौत होने पर उसके शफ को दफनाया नहीं बलकि खुले में छोड़ दिया जाता है यह लोग छोटी छोटी छोपड़ियां बना कर रहते हैं